दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर जब पसीने में कोई स्मेल नहीं होती है तो हमारे शरीर से ये बद्बू क्यूं आती है और इसके पीछे की वजा क्या है गर्मियों के मौसम में जब भी हमारे शरीर से बहुत पसीना आने लगता है तो हमें बद्बु महसूस होती है और कई लोग तो ये पसंद भी नहीं करते पर अगर आपको ये कहा जाए कि पसीने में किसी तरह की कोई स्मेल नहीं होती है तो शायद ये सुनकर आपको अजीब जरूर लगेगा क्योंकि बच्पन से लेकर अभी तक हम यही सुनते आ रहे हैं कि पसीने से बद्बु आती है लेकिन ये पूरी तरह से गलत है इंसान के पसीने में किसी तरह का कोई स्मेल नहीं होता है लेकिन अब ये स्मेल कहां से आती है तो इसके पीछे की वज़ा ये है कि जब शरीर का बैक्टीरिया पसीने में मिल जाता है तो हमारे शरीर से बद्बु महसूस होने लगती है इतना ही नहीं हमारे शरीर से बद्बु आने के कई और कारण भी हो सकते है इसके बारे में हम आज विस्तार रूप से चर्चा करेंगे अगर हम सबसे पहले कारण की बात करें तो यह हॉइमोनल बदलाव होते हैं जब कोई वैक्ती किशोरावस्था से युवावस्था में पहुँशता है तो उस समय इस तरह के बदलाव नजर आते हैं जिस तोरान पसीने वाली क्रंथी बहुत सादा सक्रिय होने की वज़े से बद्बू पैदा करती है इस समय पसीना और बैक्टिरिया मिलकर सादा बद्बूदार हो जाता है इतना ही नहीं आपका खान पान, मेडिकल कंडिशन और फिजिकल एक्टिवीटी कैसी है इस बात पर भी ये बाते निर्भर करती है कि आपके पसीने की बद्बू कैसी है अगर आप चाहते हैं कि आपके शरीर से कोई बद्बू ना आए तो आप इस परिशानी से मुक्त हो सकते हैं इसके लिए नहाने के दौरान ड्रायोडाइजिंग सामून का इस्तमाल करें इतना ही नहीं अपने हाइजीन का पूरी तरह से खयाल भी रखें साथ ही साथ पसीने आने वाली जगह को साफ सुथरा रखें जो आपके पसनालिटी को भी निखारता है पर अगर आप उन वैक्तियों में शामिल है जिन्हें बहुत साथा पसीना आता है तो फिर आपको डौक्टर से संपर्क करने की ज़रूरत है दरसल कई ऐसी कॉस्मेटिक सर्जरी होती है जिसकी वज़े से आपकी ये समस्या खत्म हो सकती है